बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to another video. आप में से बहुत से लोगों का क्वेश्चन था कि ethereum merge हो गया, अब क्या होगा, अब क्या ethereum की प्राइस एकदम पंप करेगी, 5000 10000 पर चली जाएगी और बिटकॉइन भी को भी पीछे छोड़ देगी। तो आज की वीडियो में इन सभी के क्वेश्चंस का आंसर भी आपको दूंगा। और क्या ethereum merge आने से ethereum की प्राइस डंप कर जाएगी, बहुत से लोगों का ये भी क्वेश्चन है। आज की वीडियो में इन सभी के क्वेश्चन का आंसर दूंगा और सबसे इंपॉर्टेंटली ये बताऊंगा कि ethereum merge जरूरी क्यों था और क्यों इसको जो है वो किया गया है। हालांकि ब्लॉकचेन जो है वो प्रूफ ऑफ वर्क पर चल रही है, तो उसको क्यों जो है प्रूफ ऑफ स्टेक पर लाया गया, ये आप लोगों को बताऊंगा। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि मर्ज क्यों जरूरी था। ethereum merge इसलिए जरूरी था कि प्रूफ ऑफ वर्क जो एक कंसेंसस है ब्लॉकचेन का, उस पर बहुत ज्यादा एनर्जी यूज हो रही होती है। हम ग्राफिक कार्ड यूज करते हैं, कंप्यूटर्स को यूज करते हैं जो कि बहुत ज्यादा हीटअप होते हैं, फिर हमें एसी लगाना पड़ता है या एक ऐसे एनवायरनमेंट में उनको लगाना पड़ता है कि जहां इतनी ज्यादा हीट ना हो, कूलिंग रहे, तो काफी ज्यादा एनर्जी जो इसमें कंज्यूम हो रही होती है। तो उसको एक तो खत्म करना था, एनर्जी एफिशिएंट बनाना था, इसलिए भी प्रूफ ऑफ स्टेक जरूरी था। इसके साथ साथ सिक्योर ज्यादा करना था इसको, इसलिए भी प्रूफ ऑफ स्टेक पर इसको ट्रांसफर किया गया। और सबसे इंपॉर्टेंटली कि यहाँ स्केलेबिलिटी का जो इशू आ रहा था ethereum की ब्लॉकचेन में, इसको भी रिजोल्व करना था, तो इसलिए जब ये बहुत ज्यादा जरूरी था। और इसके साथ साथ शेडिंग जो है वो बहुत ज्यादा जरूरी थी, इसलिए जब इन्होंने ये सारा मैकेनिज्म जो है वो प्रूफ ऑफ वर्क से प्रूफ ऑफ स्टेक पर लाए हैं। और प्रूफ ऑफ स्टेक जो है वो हमारी एनर्जी को 99.95% जो है वो बचाएगा, यानी कि energy efficient, most energy efficient जो है वो बन जाएगा। अब इससे किया क्या, ये आप जैसे बहुत से लोगों ने देखा होगा कि ब्लॉकचेन में तब्दीली भी आ चुकी है, लेकिन आपने अगर Binance में होल्ड किए हुए थे अपने ethereum टोकन तो वो उतने के उतने ही हैं, कम नहीं हुए ना ज्यादा हुए हैं, और उसकी प्राइस और टोकन का नाम भी चेंज नहीं हुआ। तो बेसिकली इन्होंने अपनी ब्लॉकचेन की लेयर को शिफ्ट किया है दूसरी ऊपर। यहाँ आपको जो एक इमेज में नजर आ रही होगी कि ethereum की ट्रांजिशन ने कैसे वर्क किया है, तो यहाँ जो है वो इन्होंने बताया कि instead of transitions to a new consensus mechanism at once, the team decided to break the transition in two steps. यहाँ आपको जब इमेज में भी नजर आ रहा होगा कि इन्होंने एक ब्लॉकचेन को खत्म करके दूसरी ब्लॉकचेन को इशू नहीं किया, बल्कि इन्होंने एडिशन की है, इन्होंने अपनी ब्लॉकचेन को दो के अंदर डिवाइड कर दिया है। इन्होंने एक ethereum बीकन चेन के अंदर एक को कन्वर्ट कर दिया और एक नई जो है वो प्रूफ ऑफ स्टेक जो है उसको लेकर चले हैं। तो यहाँ जब इन्होंने क्या किया कि पैरेलली इन्होंने बीकन चेन को स्टार्ट किया और बीकन चेन के होते हुए जो जबकि ये पैरेलल चलेंगे तो इसमें जो आपके स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, आपका अकाउंट का बैलेंस है, वो सेम जो है वो प्रूफ ऑफ वर्क का यहाँ यूज़ होगा और बीकन चेन जो है उसके साथ ही पैरेलल चलेगी, जैसे कि प्रूफ ऑफ स्टेक चलेगा। तो जो बीकन चेन है वो अलाउ करेगी हमें टेस्ट करने के लिए कि कोई भी ऐसा मसला तो नहीं आएगा इसके ऊपर, इस ब्लॉकचेन के ऊपर जो कि नहीं आ रही है, और सारी चीज़ें जो है वो स्मूथली हो जाएं, अगर कोई डिफ़ॉल्ट आए भी तो कोई मसला ना बने। तो इसी चीज़ को लेकर जो इन्होंने ये दोनों चीज़ें की थी और जब इनका मर्ज कंप्लीट हुआ है तो यहाँ आपको एक नया टोकन देखने को मिला ethereum डब्ल्यू का, E T H W, Ethereum proof of work का, जो कि ओल्ड बीकन चेन के ऊपर इनका टोकन चल रहा है। The beacon chain, इन्होंने बीकन चेन के बारे में बताया कि बीकन चेन जो है वो क्या करेगा। We can imagine the Ethereum merge as two spaceships, जैसा कि आपको यहाँ स्क्रीन पर अगेन नजर आ रहा होगा कि उन्होंने दो स्पेसशिप्स को यहाँ समझाने के लिए लिया है। The main Ethereum network being the old spaceship, यहाँ जो ethereum का मेन नेटवर्क जो है वो ओल्ड स्पेसशिप से जो है वो शो करवाया गया है, ठीक है, जो कि beacon chain P four P O W जो है वो आपको नजर आ रहा है। The aim is to replace the old spaceship engine with a new one without requiring the old spaceship to a complete stop. उन्होंने क्या किया है कि यहाँ उन्होंने अपनी स्पेसशिप प्री, पी ओ डब्ल्यू को पी ओ एस के साथ तब्दील कर दिया है, बजाय इसके कि वो अपने स्पेसशिप को स्टॉप करते। तो उससे क्या हुआ कि at the same time the new spaceship engine has to be tested on the same conditions. तो जो नया इंजन था उसको जो सेम कंडीशंस के साथ टेस्ट किया गया। So the new spaceship run in a parallel with the old one. तो फिर ये जो है वो दोनों इकट्ठे चल रहे थे, जो कि ओल्ड और न्यू था, तो ताकि ये जो है कोई भी इसमें इश्यूज ना आ सकें। After the new spaceship is tested, जब इन्होंने पी ओ डब्ल्यू और पी ओ एस जो इनकी दोनों ब्लॉकचेन्स थी उनको पैरेलली चला के देखा और नई कंडीशंस के साथ जो है वो कोई इशू नहीं बना, तो फिर इसी तरह जो है वो इनकी जो मर्ज था वो कंप्लीट हुआ और अब जो है वो आपको ethereum प्रूफ ऑफ स्टेक पर देखने को मिल रहा है। और जो पी ओ डब्ल्यू का टोकन है वो आपको ई टी एच डब्ल्यू के नाम से शो होगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा पंप हुआ था। कल 27-28 डॉलर पर गया था और उसके बाद 17-18 डॉलर पर बहुत ज़्यादा ड्रॉप हुआ था, उसमें कोई डिफ़ॉल्ट आने की वजह से। अब यहाँ जो है वो इसका खुलासा आपको बयान कर दूँ, Ethereum is moving off of proof of work to proof of stake because is more secure, more energy efficient and better for implementing new scaling solution. Scaling का बहुत इशू था यहाँ कि जब भी कंजस्शन बढ़ती थी, बहुत ज़्यादा ट्रांजैक्शन एक वक्त में होती थी, तो ethereum में बहुत ज़्यादा टाइम लगता था और बहुत ज़्यादा गैस फी जो है वो हमें देखने को मिलती थी। आपने भी देखा होगा कि जब हम कोई ट्रांजैक्शन करने लगते थे तो ethereum की ब्लॉकचेन ई आर सी ट्वेंटी जो है वो ट्वेंटी डॉलर से लेकर फिफ्टी डॉलर तक हमसे जो है वो फीस चार्ज करती थी। तो अब जो है वो, वो भी सोल्यूशन जो हमें देखने को मिलेगा और वो वाला जो इतनी ज़्यादा हाई फी है वो भी हमें रिड्यूस होती हुई देखने को मिलेगी और स्केलेबिलिटी के इश्यूज हमें काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएंगे। अभी लास्ट में जो है वो आपको इसका टेक्निकल एनालिसिस भी दिखाते हैं कि ethereum अब आने वाले वक्त में टेक्निकली पॉइंट से किस तरफ जा सकता है, जो कि हम देखेंगे। और ये ड्रॉप क्यों होता, सबसे इंपॉर्टेंटली आपको बता दूं कि इसका ड्रॉप क्यों आया था। ethereum जो है वो जैसे ही कल मर्ज कंप्लीट हुआ तो उसके बाद जो है वो अराउंड फोर्टीन हंड्रेड डॉलर पर क्यों आ गया था। आपको मैंने काफ़ी बार ये बात बोली थी कि जब ethereum का मर्ज आएगा तो आपने एक बात अपने माइंड में याद रखनी है, buy the FOMO sell the news. तो बिटकॉइन जो है, ethereum जो है वो इस इवेंट से पहले ही ऑलरेडी बहुत ज़्यादा पंप हो चुका था, अराउंड टू थाउजेंड डॉलर के करीब गया था और उसके बाद अगेन ड्रॉप हुआ था। फोमो की वजह से उसमें ऑलरेडी पंप लगकर लोगों ने प्रॉफिट बुक कर लिया था। जैसे ही अब न्यूज़ आनी थी कि ये मर्ज हो चुका है तो फिर मार्केट ऑटोमेटिकली डंप होना था। सेम सेंटेंस रिपीट हुआ है, सेम कंडीशन जो है वो यहाँ अप्लाई हुई हैं।
Buy the rumours sell the news, कि जिस दिन कोई इवेंट होना होता है उस दिन उस कॉइन के अंदर बहुत ज़्यादा सेलिंग प्रेशर होता है। तो आप लोगों ने अवॉइड करना है कि जिस दिन न्यूज़ होगी उस दिन उस टोकन को बाय नहीं करना। आपने ऑब्जर्वेशन करनी है, ऑब्जर्वेशन आपको ज़्यादा हेल्प करेंगे कि नेक्स्ट इवेंट में आपको कैसे फॉलो करना है मार्केट को और क्या एक्शन जो है वो लेना है। जी तो फ्रेंड्स, यहाँ आपको जो है चार्ट मेरा नजर आ रहा होगा, यहाँ ethereum जो है इस वक्त फोर्टीन हंड्रेड फिफ्टी डॉलर के अराउंड ट्रेड हो रहा है। और अगर आप देखोगे तो आपको नज़र भी आ रहा होगा, यहाँ मैंने एक जोन जो है वो लगाया हुआ है, ये इसका एज अ डिमांड जोन जो है वो वर्क कर रहा है। यहाँ से पहले भी मार्केट ने पंप किया था, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा ऊपर गई थी। और आप देख सकते हैं कि 14 अगस्त को जो है इसने 2000 का एरिया टच किया था, क्योंकि यहाँ बहुत ज़्यादा हाइप क्रिएट हुई थी, रूमर्स थे, इसलिए जो है वो मार्केट बहुत ज़्यादा पंप हो चुकी थी। तो लोगों ने यहाँ अच्छा वाला प्रॉफिट ऑलरेडी बना लिया था। उसके बाद अगेन जो है वो इसका डंप हुआ था इसी लेवल पर फोर्टीन हंड्रेड डॉलर के अराउंड, और अगेन जो है वो यहाँ से मार्केट को हमने देखा कि उसने पंप लिया और seventeen eighteen thousand eighteen hundred dollar तक जो है वो ये पंप हुआ था। लोगों ने यहाँ भी काफ़ी अच्छा जो है वो प्रॉफिट गेन किया। अभी अगर आप देखेंगे तो कल जब जैसे इसका मर्ज हुआ तो उसके बाद आप देखें तो काफ़ी ज़्यादा मार्केट जो डंप हुई है, और ना कि सिर्फ इस वजह से कि न्यूज़ थी, इवेंट था इस वजह से, बल्कि इससे पहले जो है वो सीपीआई डाटा आया था यूएसए की तरफ से, जिसमें उन्होंने जो है वो इन्फ्लेशन जो है उसको काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ किया। तो इस वजह से जो है वो मार्केट जो है वो डाउन हुई है, क्योंकि लोग जब अब एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि जो इंटरेस्ट रेट हाइक होंगे उसमें और ज़्यादा अग्रेसिव जो है वो हमें देखने को मिलेगा, और सेवेंटी फाइव बी पी एस या इससे भी ज़्यादा जो है वो हमें मार्केट में इंटरेस्ट हाइक देखने को मिलेंगे। तो वेनसडे जो है वो बनने वाला अपकमिंग वेनसडे, उसमें जो है वो हमें इस न्यूज़ को देखना होगा और फर्दर जो है वो हम उसको लॉन्ग टर्म के लिए देख सकते हैं। लेकिन आप लोगों के लिए अगर आपने ethereum देखिए इतनी बड़ी एक इसमें अपग्रेड हुई है, इसकी ब्लॉकचेन में अपग्रेड हुई है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा कि ये ड्रॉप हो जाएगा या यहीं इसने रहना है। अब इसमें आहिस्ता आहिस्ता जो है वो लोगों का इंटरेस्ट जब पैदा होगा तो ये पंप होना स्टार्ट होगा। मैं आप लोगों को रिकमेंड करूँगा कि आप इसको जो है वो फोर्टीन हंड्रेड फिफ्टीन हंड्रेड डॉलर से नीचे नीचे थोड़ा थोड़ा बाय करना स्टार्ट कर दें। आप हर एक हंड्रेड डॉलर से नीचे जब आए तो आपने दस डॉलर पंद्रह डॉलर का इसको बाय करना है। पंद्रह सौ डॉलर से नीचे जब आए फोर्टीन हंड्रेड डॉलर पर तो फोर्टीन हंड्रेड डॉलर पर आपने टेन डॉलर का ले लेना है। जब फोर्टीन से थर्टीन हंड्रेड डॉलर तक आए तो फिर आपने टेन डॉलर का ले लेना है। थर्टीन डॉलर से ट्वेल्व हंड्रेड डॉलर पर आए फिर टेन, यानी कि आपकी जो आपको लगे कि वन परसेंट इन्वेस्टमेंट करना बेहतर है तो आप वन परसेंट करके जो है इसको एकोमुलेट करें, थोड़ा थोड़ा लेना स्टार्ट कर दें, जिससे आप जो है वो एट द एंड प्रॉफिट में आएंगे। जब इसकी प्राइस पंप होना स्टार्ट होगी तो आपको काफ़ी हैंडसम अमाउंट आपने एक तो ethereum की कलेक्ट कर ली होगी और आपको जो है काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट भी रहने वाला है। ओवरऑल अगर हम बिटकॉइन की बात करें तो बिटकॉइन जो है वो डाउन ट्रेंड के अंदर ही है, हम स्टिल कुछ भी नहीं कह सकते। और सितंबर का मंथ जो है वो बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल रहता है और मोस्टली हमें जो है वो नेगेटिविटी देखने को मिली है, गिरावट ही देखने को मिली है crypto के अंदर। तो अभी के लिए जो है वो वेडनेसडे का दिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, क्यों, क्योंकि उस दिन जो है वो अमेरिका जो है अपने इंटरेस्ट रेट हाई करेगा, तो उसमें जो है हमें अदर crypto करेंसीज भी गिरती हुई देखने को मिलेंगी और साथ में फोरेक्स और स्टॉक्स और दूसरी मुल्की करेंसी जो है वो भी देखने को मिलेंगी अगर एक्सपेक्टेड से ज़्यादा, फोरकास्ट से ज़्यादा जो है वो उनके इंटरेस्ट हर हाइक हुए। तो आप लोगों ने वेनसडे वाले दिन फॉलो करना है, इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे इस वेनसडे भी क्यों भी आप लोगों के साथ लाइव आए, जिस तरह प्रीवियसली जब इंटरेस्ट रेट हाइक होने थी तो आपके साथ लाइव आकर आपके साथ लाइव ट्रेड करवाई थी और काफ़ी अच्छा वाला प्रॉफिट हमने गेन किया था। अगर ये वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अल्लाह हाफिज़।